Hello friends, welcome to BEST NOTES TUTORIAL. आज के वीडियो में मैं Kendriya Vidyalaya से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करने जा रही हूँ। हो सकता है कि आप लोग इससे बेनिफिट ले सकें क्योंकि ये mental health से रिलेटेड है। बहुत से लोग थे जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया था, किसी भी सब्जेक्ट में हो, English, Hindi, you know science, तो उनका सिलेक्शन के लिए इंटरव्यू कॉल नहीं आया। तो अब वो सोच रहे हैं कि इतना मेहनत करने के बाद भी लिस्ट तक में नाम नहीं आया। तो फ्रेंड्स, ये बताना मैं चाहूँगी कुछ पॉइंट्स जो कि मैंने नोटिस किया। फ्रेंड्स, जितने भी लोगों ने रिटन एग्जामिनेशन दिया, ऐसा नहीं है कि सभी का मोटिव Kendriya Vidyalaya में जॉब करना था। कुछ ऐसे भी लोग थे जिनको जस्ट ट्राई करना था अपने कैलिबर को चेक करने के लिए, अपने पोटेंशियल को चेक करने के लिए कि क्या वो ये एग्ज़ाम क्लियर कर पाएंगे। फ्रेंड्स, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि बहुत साल से प्राइवेट जॉब में ही काम कर रहे हैं, लेकिन उनकी सैलरी एवरी ईयर बढ़ने की वजह से फिफ्टी थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड से ऊपर हो चुका है। तो वो अपने घर से दूर जाके कुछ हज़ार ज़्यादा सैलरी के लिए उन लोग अपना सब कुछ छोड़ के ये जॉब के लिए नहीं जाना चाहेंगे। इसलिए आप मान के चलिए कि टेन टू ट्वेंटी परसेंट लोग इंटरव्यू देने नहीं आएंगे। स्पेशली हाउसवाइफ और मदर्स जो हैं वो कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करती हैं और वो इंटरव्यू देने नहीं जाती। तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि उसका, अ, उसके आप, उसके बेसिस पे आप लोग वेट करें इंटरव्यू का। मैं ये कह रही हूँ कि हो सकता है कि आपका नाम सेकेंड लिस्ट में आ जाए, वो लोग जो एब्सेंट होते हैं इंटरव्यू में उनकी वजह से। ठीक है, नंबर वन ये हो गया। नंबर टू, जो प्राइवेट स्कूल्स में है, जो कि मैंने अभी बताया, वो अपना काम छोड़ के नहीं जाना चाहते क्योंकि बहुत सारी चीज़ें लिंक्ड होती है। वो स्कूल भी जाते हैं और घर में वापस आने के बाद में ट्यूशन्स भी लेते हैं, तो दोनों मिला के उनका लगभग लाख रुपया हो जाता है। ठीक है, तो वो ये सब छोड़ के एक नए सिचुएशन में, अ, अनसर्टन सिचुएशन में क्यों जाएंगे? तो ये भी एक पॉसिबिलिटी है कि उन लोग नहीं जाएंगे और आपको कॉल आ सकता है। ठीक है, नेक्स्ट मैं पॉसिबिलिटी बता रही हूँ कि जिसने भी इतने अच्छे मार्क्स लाए हैं, हो सकता है कि वो फ्लुक शॉट में आ गया हो। ठीक है, रैंडम सर्कलिंग के दौरान उन्होंने करेक्ट आंसर पे टिक कर दिया हो, लेकिन उनका बोलने का जो कैलिबर है वो कम है और आपका बोलने का कैलिबर बहुत ही स्ट्रांग है। आप हर चीज़ को अच्छे से प्रोजेक्ट कर पाते हैं, दूसरे को समझा पाते हैं। तो इंटरव्यूअर्स उन लोगों को प्रेफर करेंगे जो कि इंटरव्यू में अच्छे करते हैं। ठीक है, तो इंटरव्यू का जो भी मार्क्स है, अगर आपका एक दो मार्क से सिलेक्शन नहीं हुआ तो वो ऐड करके आपका फाइनल सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है। तो फर्स्ट लिस्ट में आपका नाम नहीं आया तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए। सेकेंड लिस्ट में मोस्ट प्रोबेबली आपका नाम आ जाएगा, ठीक है। अब ये सेकेंड लिस्ट में भी अगर नहीं आए तो थर्ड लिस्ट भी आने के चांसेस हैं, ठीक है। मेरी एक फ्रेंड ने मिस्टेक किया था 2018 में, उसका टू मार्क्स से कट ऑफ नहीं क्लियर हुआ था, ठीक है। तो उसने फर्स्ट लिस्ट देखा और छोड़ दिया, उसको लगा कि नहीं होने वाला है, लेकिन बाद में पता चला कि उसके कट ऑफ के लोगों को भी थर्ड लिस्ट के दौरान बुलाया गया था। अब उसने देखा नहीं था, तो अभी 2023 में वो रिग्रेट कर रही थी कि अगर मैं देख लेती तो शायद मेरा नाम आ गया होता, ठीक है, आया हुआ था, मैं नहीं गई, उसको ये एक डाउट लगा हुआ है, ठीक है। तो ये कहना चाहती हूँ कि पॉजिटिव रही है। और एक और बात है कि जितने भी लोगों ने Kendriya Vidyalaya का एग्जामिनेशन दिया, सेम लोगों ने एटॉमिक एनर्जी का भी दिया था, जो कि कुछ महीने पहले निकला था एग्जामिनेशन लिस्ट, ठीक है। और कुछ लोगों ने नवोदय में भी ट्राई किया था, तो बहुत सारे लोगों का सिलेक्शन हो चुका है। मेरे ही स्कूल से कुछ टीचर्स हैं जिनका सैनिक स्कूल में हो गया है। तो वैसे बहुत सारे लोग होंगे जो हर जगह एग्जामिनेशन दे के रखते हैं और सिलेक्शन होने के बाद जो बेस्ट ऑप्शन उनको लगता है वहाँ पे लग जाते हैं, ठीक है। तो आप उसका भी वेट कीजिए, सभी का सिलेक्शन होने के बाद हो सकता है कि थर्ड लिस्ट में आप लोगों को बुलाया जाए, ठीक है। ये इसलिए भी मैं कह रही हूँ क्योंकि अभी का गवर्नमेंट जो है वो परफेक्शन पे फोकस करती है। ऐसा नहीं है कि रिटन एग्ज़ाम क्लियर किया और आपको जॉब दे दिया जाएगा, इंटरव्यू अच्छे से लिया जाएगा। आप सभी को पता है कि रिकॉर्डिंग होती है तो कोई भी चीटिंग के केसेस मेरे हिसाब से तो नहीं होगी, ठीक है। तो आप पॉजिटिव रहिए, अपना प्रिपरेशन कम नहीं कीजिए, क्योंकि आज जो प्रिपरेशन किया वो कल ज़रूर काम आएगा आपको। और आने वाले दिनों में बहुत सारे ऐसे वैकेंसीज़ हैं जो कि निकलने वाले हैं टीचिंग से रिलेटेड। तो जो भी आपने पैरागॉजी में, चाइल्ड साइकोलॉजी में ऑलरेडी कवर कर लिया है, उसका छोटा छोटा नोट्स तो आपने बनाया ही होगा, वो आप रिवाइज़ करते रहिए। जीके से अपडेटेड रहिए, जो भी चेंजेस हो रहा है वो आप देखिए, न्यूज़ देखिए एवरीडे, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपको लास्ट मिनट पे लोड कम होगा। तो आप फर्स्ट ऑफ ऑल सिलेक्शन के लिए मेंटली प्रिपेयर रहिए कि फर्स्ट लिस्ट में नहीं आया तो सेकंड लिस्ट में आएगा, सेकंड लिस्ट में नहीं आया तो थर्ड लिस्ट में आएगा। और जब तक आप थर्ड लिस्ट का वेट करेंगे तब तक नेक्स्ट एग्जामिनेशन का भी आपका you know advertisement आने के चांसेस हैं, तो वो प्रिपरेशन कीजिए। और इन वर्स्ट केस, ठीक है, बहुत ही बुरा हुआ तब भी आपको जब प्राइवेट जॉब करने के लिए जाएंगे तो यही चीज़ों में से क्वेश्चन पूछा जाएगा और आप इसके लिए रेडी रहेंगे। फ्रेंड्स, ये सब मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मैं आर्मी स्कूल में सिलेक्शन होने से पहले मैं बाकी चीज़ों के लिए प्रिपरेशन कर रही थी, लेकिन वहाँ पे वैकेंसीज नहीं निकला उस वक्त। लेकिन जो भी प्रिपरेशन मैंने किया था और जो भी न्यूज़ सुनती थी मैं उस वक्त, टेलीविज़न मेरे पास नहीं था तो रेडियो एवरीडे मैं सुनती थी और उसी के बेसिस पे मेरे में कॉन्फिडेंस आया कि मैं आर्मी स्कूल का इंटरव्यू अच्छे से दे पाई। और आज के दिन में मैं पीजीटी इंग्लिश हूँ और मैं इसलिए ये बता रही हूँ क्योंकि प्राइवेट जॉब में भी आप अच्छे सैलरी ले सकते हैं। लेकिन यही है कि सभी को govt job की ही एस्पिरेशन रहती है, तो वो ज़रूर करना चाहिए। लेकिन इस govt job के चक्कर में ऐसा ना हो कि आप अपना कॉन्फिडेंस पूरा डिस्ट्रॉय कर दें और अपने आप को डीमोटिवेट करके रखें। और फ्रेंड्स, जस्ट because आपको govt job नहीं मिला, इसकी वजह से आपको डिप्रेशन में नहीं जाना है, mental health ख़राब नहीं करना है। अगर ऐसा होगा तो ना आप खुश रहेंगे ना आपके परिवार वाले खुश रहेंगे, ठीक है। आपने अपना हंड्रेड परसेंट दे दिया, आप सेटिस्फाइड हैं, तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आपने किया और आपका नहीं हुआ तो किसी दूसरे के हाथों में बागडोर थी। अब आप वेट एंड वॉच कीजिए और प्रिपरेशन करते रहिए। आज नहीं तो कल आपके झोली में आपका जो डिज़र्विंग रिज़ल्ट है वो ज़रूर आएगा। और खुश रहिए, प्रिपरेशन करते रहिए, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों अच्छी खबर ज़रूर मिलेगी। फ्रेंड्स, फाइनली मैं आप सभी के लिए यही दुआ करती हूँ कि आपने जो भी अपना हार्डवर्क दिया है उसका रिज़ल्ट आपको जल्द से जल्द मिले। और मैं हमारे देश के जो भी स्कूल्स में टीचर्स लोग जाएंगे, मैं चाहूँगी कि बहुत ही डेडिकेटेड टीचर्स जाए ताकि बच्चे लोगों को मैक्सिमम बेनिफिट मिल सके। एजुकेशन के सिवा कुछ और ऐसी चीज़ नहीं है जो हमारे देश को बदल सके। तो आइए सब मिल के दुआ करते हैं कि हमारे Kendriya Vidyalaya को अच्छे से अच्छे टीचर्स मिले ताकि वहाँ के बच्चे हमारे देश का नाम रोशन करें। नमस्ते, फिर मिलेंगे।